Hello friends, welcome to AD Star classes. आज हम बात करने जा रहे हैं indian soil के बारे में। आज का हमारा टॉपिक है भारत की मिट्टियाँ। भारत की मिट्टियों से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं उनके बारे में हम इस वीडियो में पूरा डिस्कस करेंगे, तो आप हमारा वीडियो पूरा और अंत तक ध्यान से देखिए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like कीजिए। आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल AD Star classes को Subscribe कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। भारतवर्ष जैसे विशाल देश में, यानी भारतवर्ष आपको पता है बहुत बड़ा देश है, और भारतवर्ष जैसे विशाल देश में विभिन्न प्रकार की यानी अनेकों प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। भारतीय मिट्टी का सर्वेक्षण सर्वे ऑफ इंडिया सॉइल्स या सर्वे ऑफ indian soils कई सरकारी और गैर सरकारी संगठनों ने किया है। आपको याद रखना है भारतीय मिट्टी का जो सर्वेक्षण है वो कई सारी गवर्नमेंटेड और नॉन गवर्नमेंटेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया गया है। अब मृदा को निर्माण करने वाले कुछ कारक हैं, ये कारक पांच हैं। कौन-कौन से कारक हैं? तो सबसे पहला है पैतृक झील, अगला है जलवायु, अगला है वनस्पति, भूमिगत जल और सूक्ष्मजीव। ये पांच मृदा को निर्माण करने वाले कारक हैं। आगे बढ़ते हैं, मृदा के संगठन। मृदा के संगठन में सबसे पहले देखते हैं खनिज पदार्थ। 40 टू 40 50, आपको याद रखना है 40 से लेकर के 45%, यानी 40 टू 45% खनिज पदार्थ ये मृदा में पाया जाता है। इसके बाद जो मृदा जल होते हैं वो 25% होते हैं। मृदा में वायु 25% होती है। ह्यूमस की मात्रा या कार्बनिक जो पदार्थ होते हैं मृदा में वो 5 से लेकर के 10% तक होते हैं। और इसके अलावा मिट्टियों में सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। इन सूक्ष्म जीवों में कवक और जीवाणु ये दोनों मुख्य रूप से यहाँ उपस्थित होते हैं सूक्ष्म जीवों के रूप में मृदा में। आगे बढ़ते हैं, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी इंडियन काउंसिल एग्रीकल्चर रिसर्च, भारतीय भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने भारत में 8 प्रकार की मिट्टी की पहचान की। आपको याद रखना है 8 प्रकार की मिट्टियों की पहचान भारत में की गई है। अब ये कौन-कौन सी मिट्टियां हैं इनके बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले पर्वतीय मिट्टी, अगली है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी वैसे मिट्टियों के बारे में अभी मैं आपको नीचे बताऊंगा, फिलहाल आप यहाँ पे सिर्फ उनके नाम जानिए। 8 मिट्टियाँ कौन-कौन सी हैं भारत की। सबसे पहले है पर्वतीय, अगली है जलोढ़ मिट्टी, तीसरी है काली मिट्टी, नेक्स्ट है लाल मिट्टी, लैटेराइट मिट्टी, मरुस्थलीय मिट्टी, पीट या दलदली मिट्टी और लवणीय या क्षारीय मिट्टी। ये 8 प्रकार की भारत में मुख्य रूप से मिट्टियां पाई जाती हैं। आईसीएआर, इसके बारे में मैंने आपको बताया, आईसीएआर इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। इसके अलावा भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान, इसका मुख्यालय भोपाल, मध्य प्रदेश में, जो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, वहाँ पे भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान का मुख्यालय स्थित है। भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पर पाई जाने वाली 4 मिट्टियां हैं। कौन-कौन सी 4 मिट्टियां हैं इनके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहले है जलोढ़ मिट्टी, ये भारत की तिरालीस परसेंट, फोर्टी थ्री ये फीसद क्षेत्रफल पर भारत की पाई जाती है। इसके बाद है लाल मिट्टी। लाल मिट्टी ये भारत के 18% क्षेत्रफल पर पाई जाती है। अगली है काली मिट्टी, ये 15% क्षेत्रफल पर भारत की पाई जाती है। और नेक्स्ट है लैटेराइट मिट्टी, ये पॉइंट सेवन यानी तीन दशमलव सात फीसद पर भारत के क्षेत्रफल पर यह पाई जाती है। आपको याद रखना है, भारत में सबसे ज़्यादा चार प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं, जिनके बारे में मैंने आपको बताया। अब आइए थोड़ा हम इसके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे जलोढ़ मिट्टी के बारे में। जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी को दोमट या फिर कछार मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। आपको याद रखना है, इसे दोमट या कछार मिट्टी भी कहते हैं। नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी को ही जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। इस तरीके से जब आप देखिए, ये मैंने आपको एक फिगर दे दिया। जब नदियां इस तरीके से प्रवाह करती हैं तो नदियां अपने साथ कुछ मिट्टी को, मिट्टी के साथ वो कई सारे अपशिष्ट पदार्थों को, जैसे गाद हो गया, इसके साथ कंकड़ पत्थर हो गए, कुछ बलुआ पदार्थ हो गए, तो इन सबको मिट्टियां अपने साथ लेकर के चलती रहती हैं, इनका प्रवाह करती हैं और नदियों के द्वारा लाई गई जो मिट्टी होती है उसे जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। ये मिट्टी हमारे देश के समस्त उत्तरी मैदान में पाई जाती है। उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, आपको याद रखना है। यानी गंगा, सिंधु और ब्रह्मपुत्र का जो मैदानी एरिया है उसी में सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। प्रकृति से यह एक उपजाऊ मिट्टी होती है। ये एक प्रकृति के द्वारा निकली हुई मिट्टी होती है। नदियाँ इसे अपने साथ लेकर आती हैं बहा के और ला के इसे नीचे मैदानी जो एरिया होता है ऐसे ऐसे दबाती हैं, तो ये यहाँ पे जो समतल मैदानी क्षेत्र होता है उसमें लाके नदियाँ जलोढ़ मिट्टी को छोड़ देती हैं। वैसे ये दो प्रकार की होती हैं, इनके बारे में अभी आपको बताऊंगा। फिलहाल आप इतना याद रखिए, जलोढ़ मिट्टी जो होती है ये नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी होती है। उत्तरी भारत में जो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है वो तीन मुख्य नदियों के द्वारा लाई जाती है। अब ये तीन मुख्य कौन कौन सी नदियाँ हैं? तो एक है सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। इन्हीं तीनों नदियों के द्वारा उत्तरी भारत के मैदानी क्षेत्रों में मिट्टियां लाई जाती हैं और ये मिट्टी होती है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी ये नदियों के द्वारा लाई जाती है, आपको याद रखना है। भारत में दो क्षेत्रों के मैदान और तटीय क्षेत्रों में ये पाई जाती हैं। अब ये कौन-कौन से हैं? तो पहला है उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्रों में और दूसरा है तटीय मैदानी क्षेत्रों में। उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्रों में सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा जलोढ़ मिट्टी लाई जाती है और तटीय मैदानी के क्षेत्रों में भी जलोढ़ मिट्टी कुछ मात्रा में पाई जाती है। ये दो प्रकार की होती है। कौन-कौन से इनके प्रकार हैं? तो दो प्रकार में एक है खादर और दूसरा है बांगर। खादर और बांगर ये दोनों जलोढ़ मिट्टी के दो टाइप्स यानी दो प्रकार हैं। खादर, इसके बारे में कुछ जानते हैं। खादर ये नदी के आसपास बाढ़ क्षेत्र की जलोढ़ मिट्टी खादर कहलाती है। शायद आपको समझ में नहीं आएगा, अब मैं आपको बताता हूँ। इस तरीके से नदियाँ आती हैं, तो जो नदियों के आसपास की, ये जब नदियाँ आती हैं आपको पता है मानसूनी, जब मानसून आता है, जो मानसूनी नदियाँ होती हैं मानसून के क्षेत्र में उनके जल का जो प्रवाह होता है वो काफ़ी अधिक मात्रा में हो जाता है और इस तरीके से जो उनका एरिया होता है वो भी बढ़ जाता है। तो इनके आसपास जो बाढ़ के क्षेत्र होते हैं, यहाँ पे ये जो बाढ़ के नदी के किनारे के क्षेत्र होते हैं ये खादर मिट्टी कहलाते हैं। ऐसा क्यों?
हर साल ये मिट्टी नई होती है और नई होने वाली, आपको पता है जिस जब नदियाँ आती है, मैंने आपसे पहले बताया, तो वो अपने साथ ढेर सारे अपशिष्ट पदार्थों को, गादों को, इसके साथ बलुआ मिट्टी को और कई सारे कंकड़ पत्थर को लेके आती हैं। इनके साथ ही नदियों के आसपास का जो क्षेत्र होता है वो नया हो जाता है जब नदियां चलती हैं इस तरीके से। और मानसून या फिर बाढ़ के, आपको पता है जब बाढ़ का समय आता है तो बाढ़ के टाइमिंग में नदियों के आसपास का जो क्षेत्र होता है वो पूरा नया हो जाता है, यानी वहाँ की मिट्टी जो होती है ये वो नई हो जाती है और इसे ही हम खादर मिट्टी कहते हैं। आगे बात करते हैं बांगर मिट्टी। अब ये कौन सी है? बांगर। तो नदी से दूर ऊंचे जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं। आपने कई बार नदी को देखा होगा, इस तरीके से नदी बहती है तो नदी के दूर का जो क्षेत्र होता है वो थोड़ा ऊंचे टीले की तरह होता है और इसी इसी जो ऊंचे का ये टीला होता है, इसी ऊंचे टीले को हम बांगर मिट्टी कहते हैं। और ये बांगर मिट्टी हर साल यहाँ पे जो ये ये नदी के दूर का जो क्षेत्र होता है ऊंचा टीला वाला, ये होता है बांगर मिट्टी का क्षेत्र। और बांगर मिट्टी का जो क्षेत्र होता है वो हर साल नया नहीं हो पाता है, जबकि यहीं पे खादर जो मिट्टी होती है उसके आसपास का, यहाँ पे नदी के आसपास मैंने बोला जो बाढ़ का क्षेत्र होता है वहाँ पे हर साल मिट्टियाँ नई होती रहती हैं, जबकि बांगर का जो क्षेत्र होता है वो हर साल नया नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, इसीलिए हम समझ सकते हैं कि यह मिट्टी राजस्थान के उत्तरी भाग, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिमी बंगाल तथा असम के आदि भाग में पाई जाती हैं। भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी भाग में पूर्वी तट पर भी जलोढ़ मिट्टियां पाई जाती हैं। मैंने आपसे जब मैंने आपको भारत का भौतिक स्वरूप और साथ ही जब मैंने दक्षिणी आपको प्रायद्वीप के बारे में पढ़ाया था तो वहां मैंने बताया था पूर्वी तट और पश्चिमी तट के बारे में। ये होता है पूर्वी तट और पूर्वी तट पर भी मुख्य रूप से जलोढ़ मिट्टियां पाई जाती हैं और ये मिट्टियां भी नदियों के द्वारा बहाकर लाई जाती हैं। इधर से आपने देखा होगा गोदावरी, कृष्णा और कावेरी जैसी नदियों का यहाँ बंगाल की खाड़ी में ये आके अपना मुहाना बनाती हैं और साथ में ये अपने साथ जलोढ़ मिट्टी भी बहा के लाती हैं। और एक चीज़ और, ये मिट्टी कृषि यानी एग्रीकल्चर के लिए बहुत उपयोगी होती है। खेती के लिए तो ये मिट्टी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है। आगे बढ़ते हैं, अगली मिट्टी है हमारी काली मिट्टी यानी ब्लैक सॉइल। काली मिट्टी, इसमें एक विशेषता यह है कि यह नमी को अधिक समय तक बनाए रखती है, यानी जो दलदली क्षेत्र होते हैं, जो नमी वाले क्षेत्र होते हैं, इनमें, इन मिट्टी में जब इस तरीके से नमी आता है, पानी इकट्ठा होता है, तो ये इस मिट्टी की खास बात यह है कि ये मिट्टी नमी को अधिक समय तक यानी काफ़ी लंबे समय तक ये नमी को बनाए रखती है। और इस मिट्टी को कपास की मिट्टी या रेगड़ मिट्टी भी कहते हैं। काली मिट्टी ये कपास की उपज के लिए महत्वपूर्ण है। आपको याद रखना है, क्वेश्चन ऐसे बनता है कि काली मिट्टी किस आ, ऐसा कौन सा फसल है जिसका उत्पादन काली मिट्टी में सबसे अधिक होता है? तो आपको याद रखना है कपास। कपास का उत्पादन काली मिट्टी में सबसे अधिक मात्रा में होता है। ये मिट्टी लावा प्रदेश में पाई जाती है। अब भारत में लावा प्रदेश कौन-कौन से हैं? तो मैंने आपको बताया था गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश का पश्चिमी भाग और मैसूर का उत्तरी भाग, ये लावा के प्रदेश हैं और इस प्रकार इसी मिट्टी के क्षेत्र में, इन्हीं प्रदेशों में ये काली मिट्टी अधिक मात्रा में पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगली है लाल मिट्टी। लाल मिट्टी यानी रेड सॉयल, ये चट्टानों की कटी हुई मिट्टी होती है। ये मिट्टी अधिकतर दक्षिणी भारत में यानी साउथ इंडिया, इधर जो भारत का ये प्रायद्वीपीय भारत है, यहाँ पे ये मिट्टी अधिक मात्रा में मिलती है। रेड मिट्टी यानी लाल जो मिट्टी होती है, इसके क्षेत्र महाराष्ट्र के दक्षिण पूर्वी भाग में, मद्रास में, आंध्रा में, मैसूर में और मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग में, साथ ही उड़ीसा, झारखंड का छोटा नागपुर प्रदेश और पश्चिमी बंगाल तक लाल मिट्टी का क्षेत्र फैला हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगली है लैटेराइट मिट्टी। लैटेराइट मिट्टी, ये लैटेराइट मिट्टी का जो क्षेत्र होता है ये भी दक्षिणी प्रायद्वीप के दक्षिण पूर्व और पतली, मैंने आपको देखिए ये है मैप। सबसे पहले आप मैप देखिए, जब तक आपको मैप नहीं आएगा तब तक आप ज्योग्राफी तो आपको आ ही नहीं सकती है। अगर आपको ज्योग्राफी बिल्कुल फुल कॉन्सेंट्रेट करना है, उसे अपने माइंड में स्टोर करना है, तो सबसे पहले आप मैप देखिए। और मैप को मैंने आप इससे पहले आपको मैप भारत के भौतिक परिदृश्य में पढ़ाया था, तो आप उस वीडियो को देखकर मैप को पूरी तरीके से मैप के बारे में जान सकते हैं। वहाँ पे आपको मैंने पूरा डिटेल और फैक्ट साथ मैप को बताया। तो फिलहाल आप जानिए, ये है इंडिया का मैप, नीचे का मैं बता रहा हूँ, ऊपर का नहीं। जो हमारा ये भारतीय प्रायद्वीप है, यहाँ से ये है नीचे का, ये है पश्चिमी घाट और ये है पूर्वी घाट। और दक्षिण पूरब, दक्षिण और पूरब इसकी बात कर रहा है, जो कावेरी वाला क्षेत्र है, दक्षिण पूरब की ओर एक पतली पट्टी के रूप में लैटेराइट मिट्टी पाई जाती है। आगे मैं आप थोड़ा सा बताऊंगा, जब मानसून लौटता है तो कोरोमंडल तट पे, तमिलनाडु में है कोरोमंडल तट, यहाँ पे और यहाँ पे लौटता हुआ मानसून अधिक मात्रा में वर्षा करता है और ये वर्षा अक्टूबर नवंबर के महीने में संपन्न होती है। तो यहीं पे मुख्य रूप से यही लैटराइट जो मिट्टी का भाग है वो यही है, आपको याद रखना है, तमिलनाडु की कोरोमंडल तट का भाग। आगे बढ़ते हैं, इन मिट्टियों को पश्चिम बंगाल से असम तक भी देखा जा सकता है। पश्चिम बंगाल यहाँ पे है और असम यहाँ पे है, ऊपर यहाँ पे देखिए, मैं आपको पूरी, अब देखिए आप इस तरीके से है इंडिया, तो यहाँ पे है असम, इसके बाद होता है यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश और यहाँ पे है पश्चिम बंगाल। तो असम और पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में भी लैटराइट मिट्टी को देखा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे रेगिस्तानी या मरुस्थलीय मिट्टी के बारे में। रेगिस्तान से आपको पता होगा मुख्य रूप से भारत में जो रेगिस्तान क्षेत्र है वो राजस्थान में है, तो इसी वजह से रेगिस्तानी जो मिट्टियाँ होती है वो मुख्य रूप से राजस्थान के राजस्थान का एक थार प्रदेश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा बलुआ मिट्टी या वहाँ पे बलुआ प्रदेश पाए जाते हैं, तो वहीं पे सबसे ज़्यादा रेगिस्तानी मिट्टी पाई जाती है। पंजाब के दक्षिणी भाग में, राजस्थान के थार प्रदेश में और राजस्थान के कुछ अन्य भागों में ये मरुस्थलीय मिट्टी मिलती है। अकेला थार का जो मरुस्थल है ये लगभग एक लाख आठ हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र तक फैला हुआ है और यहाँ पे खाद्यान्नों की खेती संभव नहीं होती है। फिर भी यहाँ पे यहाँ की कुछ मुख्य फसलें हैं जैसे ज्वार, बाजरा, मोटे अनाज और सरसों की खेती ये मरुस्थलीय मिट्टी में संपन्न होती है। कुछ जगहों पर सिंचाई की सुविधा के कारण गेहूं की पैदावारी भी हो जाती है। एक नोट है, देखिए नोट आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नोट आपको तो हर हाल में याद रखना है। तो नोट क्या है? पोम बांध से इंदिरा गांधी नहर निकालकर राजस्थान की सात जिलों में जल की आपूर्ति की जाती है। ये नोट है और ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अगली मिट्टी है पर्वतीय मृदा यानी पर्वतीय मिट्टी। ये कश्मीर से निकलकर हिमालय के साथ साथ हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। आपको याद रखना है मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल यानी चार भारत के राज्यों में पर्वतीय मिट्टी पाई जाती है। इसकी कुछ जो मुख्य फसलें हैं उनमें सेब, नाशपाती और चाय की खेती यानी सेब, नाशपाती और चाय की खेती का उत्पादन पर्वतीय मृदा में संपन्न होता है। आगे बढ़ते हैं, अगली मिट्टी है पीट या दलदली मिट्टी। ये मुख्य रूप से केरल और तमिलनाडु में पाई जाती है। इसका निर्माण जल जमाव के कारण होता है। दलदली मिट्टी पश्चिम बंगाल में जो सुंदरवन का क्षेत्र है, सुंदरवन का जो डेल्टा है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था नदियों के चैप्टर में, तो आप उस वीडियो को जरूर देखिए। सुंदरवन का जो क्षेत्र है आपका रखना है पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश, इन दोनों में पड़ता है सुंदरबन का क्षेत्र। लेकिन भारत में मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल में सुंदरबन का जो क्षेत्र है उसमें और उड़ीसा के कुछ क्षेत्र में पीट या फिर दलदली मिट्टी पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगली है लौड़ीय या क्षारीय मृदा। आपको होगा लौड़ीय या क्षारीय मृदा यानी खारे पानी से बनी हुई मिट्टी को हम लौड़ीय या फिर क्षारीय जो ये होती है मृदा इसे कहते हैं। इसका निर्माण अधिक सिंचाई वाले क्षेत्रों में होता है। मुख्य रूप से कौन-कौन से राज्य हैं जहां पे लौड़ीय या फिर क्षारीय मृदा पाई जाती है? तो पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तरी राजस्थान, इन चार जगहों पर मुख्य रूप से क्षारीय मृदा पाई जाती है। और क्षारीय मृदा के अलावा इसे कलहर या रेह के नाम से भी जाना जाता है। इनकी जो प्रमुख फसलें हैं उनके बारे में जानते हैं। धान, गन्ना और बरसीम, ये कुछ लवणीय मृदा की मुख्य फसलें हैं, धान, गन्ना और बरसीम। आगे बढ़ते हैं, इसमें एक नोट है, भारत की सभी मिट्टियों में तीन चीज़ों की कमी पाई जाती है। अब ये तीन चीज़ें कौन-कौन सी है, तो इससे पहले आपको याद रखना है, भारत में मैंने आपको आठ प्रकार की मिट्टियों के बारे में बताया। तो भारत में जो आठ प्रकार की मिट्टियां होती हैं उनमें तीन चीज़ों की मुख्य रूप से कमी होती है। पहला है ह्यूमस, दूसरा है नाइट्रोजन और तीसरा है फास्फोरस। ह्यूमस, नाइट्रोजन और फास्फोरस, इन तीनों, इन तीनों चीज़ की कमी होती है भारत की मिट्टियों में। आगे बढ़ते हैं, आगे एक नोट और दिया हुआ है। ये नोट क्या है? उष्णकटिबंधीय मृदा। उष्णकटिबंधीय मृदा यानी विषुवत रेखा के ये, ये इस तरीके से होता है हमारा ग्लोब, और ग्लोब के बिल्कुल यहाँ बीच से निकलती है जीरो डिग्री इक्वेटर लाइन, जिसे हम कहते हैं भूमध्य रेखा या फिर विषुवत रेखा। तो विषुवत रेखा के आसपास पाई जाने वाली मिट्टी जो होती है वो उष्णकटिबंधीय मृदा होती है और इसमें ह्यूमस की मात्रा सबसे कम होती है। इधर यहाँ पे देखिए, आपको थोड़ा सा मैं डिटेल बता रहा हूँ। इस तरीके से ये है ग्लोब, ग्लोब के बीच से निकल गई जीरो डिग्री इक्वेटर लाइन, ये जीरो डिग्री इक्वेटर है यानी विषुवत रेखा। तो इसके आसपास का जो ये क्षेत्र होता है ये वाला, इन आसपास के क्षेत्रों में यानी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो क्षेत्र होता है, मुख्य रूप से इन क्षेत्रों में जो मिट्टियां होती हैं उसमें ह्यूमस की मात्रा काफ़ी कम होती है। जैसे लेटराइट मिट्टी इसका एक मुख्य उदाहरण है। लेटराइट मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा बिल्कुल ना के मात्रा होती है, अगर होती भी है तो बहुत कम होती है। पर्वतीय मृदा में ह्यूमस अधिक होता है। मैंने आपको बताया इससे पहले पर्वतीय मिट्टियों के बारे में। पर्वतीय मिट्टियां जो होती हैं वो मुख्य रूप से भारत में हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, इन चार राज्यों में, इसके साथ ही असम में भी कुछ मात्रा में पाई जाती हैं। तो वहाँ पे जो पर्वतीय मृदा होती है इसमें ह्यूमस की मात्रा काफ़ी अधिक होती है और इनकी मुख्य फसलों में सेब, सबसे ज़्यादा सेब का उत्पादन मुख्य रूप से पर्वतीय मृदा में संपन्न होता है। दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। हमारे वीडियो को आपके पास जितने भी एजुकेशन ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में शेयर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आप अपना नीचे फीडबैक जरूर दीजिए। देखिए, अगर आपको वीडियो में कोई भी एरर, कोई भी मिस्टेक दिखता है या फिर आपको कोई इससे प्रॉब्लम होती है तो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा कीजिए, जिससे कि आपके जितने भी फीडबैक हों उनके बारे में हमें जानकारी मिलती रहे और साथ में हम वीडियो में इंप्रूवमेंट भी कर पाएँ। दोस्तों आज के लिए इतना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।